तो इस चैप्टर की शुरुआत में हम देखते हैं व्हाइट ड्रैगन ग्रुप का एक बंदा बोल रहा होता है, मुझे नहीं लगता है कि हमारे लिए उस पर इतनी दूर से नजर रखना सही होगा, शायद हमें और पास जाकर उस पर नजर रखनी चाहिए। तो दूसरा कोई कहता है, तुमको यह नहीं भूलना चाहिए कि ग्रेट हेवनली मर्चेंट ग्रुप का guest house king of war का घर है, अगर हम उस पर और करीब से जाकर नजर रखते हैं तो हम पकड़े जा सकते हैं। तो वह पहला वाला बंदा कहता है, मैं नहीं, तुम भूल गए हो कि किंग ऑफ वार अभी प्रिजन में है। जिस पर वह दूसरा बंदा कहता है, हालांकि किंग ऑफ वार फिलहाल के लिए यहाँ पर नहीं है, लेकिन उसके बदले यहाँ पर आयरन टायरेंट है जो कि नौ सबसे स्ट्रांग व्यक्तियों में से एक है। अगर वह अपना कदम उठाता है तो भले ही हम पूरे व्हाइट ड्रैगन ग्रुप उसके सामने आ जाए तो भी हम गारंटी नहीं दे सकते हैं कि हम जीत पाएंगे। तभी वहाँ पर कोई तीसरा आते हुए कहता है, इसमें कोई संदेह नहीं है कि आयरन टायरेंट कोई ऐसा है जिसे हम छू भी नहीं सकते, लेकिन आज वह दिन है जब पावरफुल ग्रुप्स की ग्रैंड असेंबली होने वाली है और मैंने कंफर्म किया है कि आयरन टायरेंट वॉरियर हॉल में है। इस समय पर ग्रेट हेवनली मर्चेंट ग्रुप में एक भी मार्शल आर्टिस्ट नहीं है। GOLDEN SKULL को वहां पर देख एक बंदा कहता है, आप यहाँ पर क्यों हैं? तो GOLDEN SKULL उससे बोलता है, मुझे विश्वास है कि मैंने व्हाइट ड्रैगन ग्रुप को ऑर्डर दिया था सभी को यहाँ आने के लिए, लेकिन उनमें से केवल तुम दोनों ही यहाँ पर हो, ऐसा क्यों? जो सुन एक बंदा बताता है, व्हाइट ड्रैगन ग्रुप के सभी मेंबर वॉरियर हॉल को घेरने के लिए मास्टर के ऑर्डर पर वहाँ गए हैं। साथ ही दूसरा कहता है, लेकिन हम सोच रहे थे कि ग्रेट हेवनली मर्चेंट ग्रुप की अपनी देखरेख में कोई कमी ना हो तो इसीलिए हम दोनों यहीं पर रुक गए। इतने में ही उन सभी का ध्यान जंग हाओ की तरफ जाता है जो कि कहीं पर जाने की तैयारी कर रहा होता है। उसे देख वे बंदे कहते हैं, जांग हागियो वह दिख गया है, अब हमें क्या करना चाहिए उसके साथ? तो GOLDEN SKULL उसकी ओर देखने के बाद थोड़ी देर सोचता है और कहता है, मास्टर का ऑर्डर किसी भी चीज से ज्यादा इम्पोर्टेंट है, लेकिन फिर भी मैं अपनी ड्यूटी से हार नहीं मान सकता। मैं चाहता हूँ कि तुम दोनों वॉरियर हॉल जाओ, अभी भी पावरफुल ग्रुप्स की ग्रैंड असेंबली को शुरू होने में कुछ समय बाकी है, तब तक मैं यहाँ पर सब कुछ साफ करके दोबारा तुम लोगों से मिलता हूँ। जो सुन वो दोनों बंदे वहाँ से जाते हुए कहता है, ठीक है। आगे white skull heavenly merchant group को देखते हुए बोलता है, फिलहाल के लिए किंग ऑफ वार प्रिजन में है, ओल्ड बैगर और आयरन टायरेंट जो कि उसे फॉलो करते थे वो भी पावरफुल ग्रुप्स की ग्रैंड असेंबली के चलते वॉरियर हॉल में है, इसीलिए अभी ग्रेट हेवनली मर्चेंट ग्रुप पर हमला करने का बिल्कुल सही समय है। ऐसा लगता है कि हेवन भी मास्टर के साथ है दुनिया पर कब्जा करने में। दूसरी तरफ हम देखते हैं कोई चिल्ला रहा होता है, यंग लेडी तुम कहाँ पर हो, प्लीज मुझे जवाब दीजिए, अगर आप अभी भी जिंदा हैं तो। ओह तो आप यहाँ पर हैं, शुक्र है कि आप अभी भी जिंदा हैं, आपको देखकर मुझे राहत मिली। सोहो भी उसे इतनी हड़बड़ाहट में देख कहती है, अंकल गायो मुझे यकीन है कि मैंने लेटर में आपको चेतावनी दी थी कि अभी आयरन मार्शल एसोसिएशन के दीवारों में प्रवेश करना खतरनाक होगा, क्योंकि अभी हम वर्तमान में फाइव ड्रैगन लीग के लोगों के निगरानी में हैं, लेकिन फिर भी आप यहाँ पर क्यों हैं? तो वह बंदा हाँफते हुए कहता है, मैं आपकी सुरक्षा को लेकर चिंता कर रहा था, इसीलिए मैं यहाँ पहुँचने के लिए सीक्रेट रास्ते का इस्तेमाल किया।
आपको अभी यहाँ से तुरंत बाहर निकलने की जरूरत है। सोहो उसे संभालते हुए कहती है, आपको कहीं चोट तो नहीं लगी है? प्लीज थोड़ा सा सांस लीजिए और विस्तार में मुझे बताइए कि क्या हुआ है। गायू बताता है, मेरे पास इसके लिए समय नहीं है, हमें जल्दी करनी होगी और एक सुरक्षित जगह पर जाना होगा। मैं तुम्हें खतरे में नहीं डाल सकता, वे कुछ ही समय में यहाँ पर पहुँच जाएंगे। उसकी बातों को सुन सोहो कहती है, क्या आपके बोलने का क्या मतलब है? गायू बताता है, व्हाइट ड्रैगन ग्रुप मेरा पीछा किया जा रहा है। फाइव ड्रैगन लीग के अंदर आने वाले व्हाइट ड्रैगन ग्रुप के द्वारा मैं उनका ध्यान भटकाने में कामयाब रहा, लेकिन मुझे नहीं पता कि वे इस जगह पर कब आ जाएंगे। वो ये सब सोहो को बता ही रहा होता है, तभी उसके पीछे गोल्ड स्कल आते हुए कहता है, बेवकूफ कहीं के, क्या तुमको सच में लगता है कि तुम व्हाइट ड्रैगन ग्रुप के साथ ऐसा कभी कर भी सकते हो? उस आवाज को सुन गायू झट से पीछे मुड़ कहता है, नहीं यह नहीं हो सकता, तुम कमीने कहीं के, तुम जो कर रहे हो क्या तुम्हें पता भी है कि इसके परिणाम को तुम संभाल भी सकते हो? जिसके रिप्लाई में गोल्ड स्कल कहता है, परिणाम को संभालना मुझे नहीं लगता है कि यह कुछ ऐसा है जिसके बारे में जल्द ही मरने वाले लोगों को चिंता करनी चाहिए। दूसरी तरफ सोहो उसे देखते हुए सोच रही होती है, गोल्ड स्कल अगर व्हाइट ड्रैगन ग्रुप का लीडर खुद ही इस मामले को अपने हाथ में लिया है तो क्या इसका मतलब यह नहीं है कि फाइव ड्रैगन लीग ने पहले ही हमारी प्लानिंग पर ध्यान दे दिया है? अगर ऐसा है तो वह आदमी मुझे मार डालेगा। नहीं, वह ग्रेट हेवनली मर्चेंट ग्रुप के सभी मेंबरों को आज मार डालेगा। नहीं, मुझे कुछ करना होगा और कुछ समय को निकालना होगा, चाहे जो कुछ हो जाए। इतना सोचने के बाद वह कहती है, तुम यहाँ पर कुछ भी नहीं कर सकते, यह प्लेस किंग ऑफ वार और आयरन टायरेंट के संरक्षण में है। अगर तुम फिर भी कुछ करते हो तो याद रखना यह गेस्ट हॉल सभी मर्चेंटों का घर है। यहाँ कुछ भी हुआ तो आयरन मार्शल एसोसिएशन के अंदर ग्रुपों के साथ कौन एग्रीमेंट करेगा? यह जगह नाइन सेंट्रल के किसी भी पर्सनल मामले से इफेक्ट नहीं हो सकता और न ही लाइन लीग और न ही फाइव ड्रैगन लीग के। यह ऐसी जगह है जो आयरन मार्शल एसोसिएशन के गारंटी के अंदर आता है। इस जगह पर कोई भी पर्सनल मामले के कारण हमें नुकसान नहीं पहुंचा सकता। मेरा मतलब है कि तुम भले ही फाइव ड्रैगन लीग के अंदर से आते होंगे, लेकिन तुम्हारे पास भी ऐसा करने का कोई भी अनुमति नहीं है। अगर तुम अभी भी यहाँ से नहीं जाते हो तो मैं तुम्हारे द्वारा किए गए सभी कामों को सभी के सामने ला दूंगी। तो की बातों को सुन गायो कहता है, हाँ बिल्कुल सही यंग लेडी, कोई भी नहीं तोड़ सकता गांगो के द्वारा किया गया एग्रीमेंट, चाहे फिर वह फाइव ड्रैगन लीग ही क्यों ना हो। जो सुन गोल्ड स्कल कहता है, वाह क्या भाषण थी। पर यंग लेडी, क्या तुम्हें सच में लगता है कि गेस्ट हॉल एक ऐसी जगह है जिस पर किसी को भी अटैक करने का अनुमति नहीं है? अगर तुम सच में ऐसा सोचती हो तो तुम्हारी प्रशंसा में कहे गए आउटस्टैंडिंग टैलेंट के बारे में र्यूमर सारी झूठ है। अगर यह प्लेस वैसा होता जिस पर कि कोई भी आक्रमण नहीं कर सकता तो फिर आयरन टायरेंट और किंग ऑफ वार को क्यों तुम्हारी सुरक्षा को सौंपा गया? किंग ऑफ वार पहले से जानता था कि आयरन मार्शल एसोसिएशन में एक भी जगह ऐसा नहीं है जो बाहरी लोगों के लिए बनाया गया हो। अगर तुम गॉर्जियो में पैदा हुई हो तो मैं वहीं पर रहना चाहिए था। तुम जैसे घुसपैठियों की हिम्मत कैसे हुई मेनलैंड की भूमि पर चारों ओर घूमने की, जैसे कि यह तुम्हारा बैकयार्ड हो। इससे तुम खुद को ही मार डालोगे। युआन को यहाँ से बाहर निकालने के बाद पूरे दस साल बीत चुके हैं, लेकिन तभी यहाँ पर इस भूमि में बिखरे हुए युआन के अवशेष हैं। इसीलिए इस इम्पोर्टेंट समय पर हमें उस अवशेष को हटाना ही होगा। बाहरी कमीने जो मास्टर के रहस्यों को प्रकट करने और उसकी योजनाओं में बाधा डालने की कोशिश करने की हिम्मत करेगा, उसको कभी भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। जो सुन सोहो कहती है, तो तुम मुझे बता रहे हो ग्रेट हेवनली मर्चेंट ग्रुप को प्रोसिक्यूट करने का कारण केवल गॉर्जियो के लोगों के लिए तुम्हारा पर्सनल फीलिंग है। तो गोल्ड स्कल कहता है, बेवकूफ लड़की, बिंदु को चमकाने की कोशिश मत करो। इसका कारण केवल यह है, आयरन मार्शल एसोसिएशन के खिलाफ अपने विश्वासघात के कारण तुम अपनी मौत का सामना कर रही हो। जिस पर सोहो कहती है, ओह ऐसा है, पर क्या यह तुम नहीं थे जो बिंदुओं पर प्रकाश डालने की कोशिश कर रहे थे? वैसे भी फाइव ड्रैगन लीग के हेड के रहस्यों को जानने से आयरन मार्शल एसोसिएशन के साथ विश्वासघात करने का क्या लेना देना है? मुझे तो लगता है वांग बुगुनैक ही कोई ऐसा है जिसने कि आयरन मार्शल एसोसिएशन के साथ विश्वासघात किया है। अगर ऐसा नहीं होता तो वह क्यों पावरफुल ग्रुप्स के ग्रैंड असेंबली को करने पर जोर डालता? तुम्हें क्या लगता है बड़ी बहन? सोहो की बातों को सुन गोल्ड स्कल कहता है, क्या बड़ी बहन? हम देखते हैं उसके पीछे ही हांगसांग खड़ी होती है और उससे कहती है, हाँ तुम सही हो, मुझे भी ऐसा ही लगता है। गोल्ड स्कल उसकी बातों को सुन और भी घबराते हुए कहता है, आखिरकार वह मेरे पीछे थी। जेड फ्लावर ग्रुप की डिप्टी चीफ हान संग इतना बोलते हुए वह उस पर अटैक करते हुए कहता है, आखिर तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे पीछे आने की? पर आगे वह कुछ कर पाता उससे पहले ही हान संग उसे अपने थ्रेड से कंट्रोल करते हुए कहती है, क्या तुम्हें सच में लगता है कि तुम मुझे बुली कर सकते हो? यह अब खत्म हुआ। वहीं गोल्ड स्कल सोच रहा होता है, अरे बाप रे, मुझे लगा था कि मेरा हाथ कट चुका है या फिर मैं बस यह इमेजिन कर रहा था। नहीं, यह बस मेरी इमेजिनेशन नहीं है, मेरा सतगत जो कि दोनों काटा गया है यह इसका प्रूफ है। वास्तव में यहाँ पर चल क्या रहा है? तभी हानसंग कहती है, अगली बार जब तुम अपने स्वॉर्ड को बाहर निकालो तो चीजों के बारे में अच्छी तरह सोचना, जब तक कि तुम यह ना सोचो कि तुम यह आखिरी बार स्वॉर्ड को निकाल रहे हो। तो गोल्ड स्कल उससे कहता है, तुम जैसे तुच्छ व्यक्ति की हिम्मत कैसे हुई मुझे भाषण देने की? जिस पर हानसंग उससे कहती है, मुझे नहीं लगता है कि यह कुछ ऐसा है, अगर तुम अभी पीछे हट जाते हो तो मैं तुम्हें अभी जाने दूंगी। जैसा कि तुम जानते हो मैं अभी भी आयरन मार्शल एसोसिएशन का एक हिस्सा हूँ, इसलिए मुझे फाइव ड्रैगन लीग के साथ कोई संघर्ष करने की आवश्यकता नहीं है। हालांकि अगर तुम्हारे पास पीछे हटने का कोई भी इरादा नहीं है तो मैं तुम्हारा सामना करूंगी, जिसके परिणाम स्वरूप तुम्हें अपने मौत का सामना करना पड़ेगा, जिसे तुम कभी भी टाल नहीं सकते।
गोल्ड स्कल उसकी बातों को सुन गुस्सा होते हुए कहता है, जेड फ्लावर ग्रुप जूनियरों का एक ग्रुप है, तुम बच्चों के झुंड का केवल एक डिप्टी चीफ हो, लेकिन फिर भी तुम्हारी साहस सीमा को पार कर गया है। मैं तुम्हें आज ऐसी स्टेट में डाल दूंगा जहां पर कि तुम ना तो जिंदा रहोगी और ना ही मरोगी। इतना बोलते हुए वह दोबारा अपना वही पुराना वाला अटैक करता है, river of blood and sea of cloud. उसे इस तरह अटैक करता देख हान सांग कहती है, यह तो काफी बुरा है, पर फिर भी अभी की सिचुएशन को देखते हुए डिसीजन लेने से पहले तुम्हें अपने एक्शन के बारे में सोच लेना चाहिए। तो व्हाइट स्कल कहता है, व्हाइट ड्रैगन ग्रुप कभी भी पीछे हटना नहीं जानता है। हान सांग जो सुन कहती है, अच्छा तो ऐसी बात है, मुझे बताओ क्या तुम्हारे पास कोई आखिरी इच्छा है मरने से पहले? अगर नहीं है तो। इतना बोलते हुए वह अपना अटैक करती है उस पर, great moon soul dance swordmanship. Gold skull हान सांग के इस तरह के अटैक को देख कहता है, ऐसा नहीं हो सकता, यह तो वह स्वॉर्डमैनशिप है जो कि अल्टीमेट लेवल को रीच कर चुका है। यह स्वॉर्ड एनर्जी बुलेट मेरे फाइव ड्रैगन लीग के ज्वाइन करने के बाद मुझे स्वॉर्डमैनशिप के रास्ते पर चलते हुए कई दशक बीत गए हैं, जिसके चलते मैं हमेशा सोचता था कि मैं अपने स्वॉर्ड से किस तरह के अल्टीमेट टेक्निक को कर सकता हूँ। मैंने सोचा था कि कभी ना कभी तो मैं इसे जरूर देखूंगा, लेकिन मैंने यह एक बार भी नहीं सोचा कि मैं इसे अपनी मौत के रूप में देखूंगा। इसी के साथ चैप्टर खत्म होती है। मिलते हैं इसके अगले चैप्टर के साथ, पर उससे पहले यार सब्सक्राइब कर दो प्लीज। सॉरी।